थे वो लॉस्ट हो गए थे, मतलब खो गए थे। क्यों खो गए थे? तो यहाँ पे हमें बहुत से ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इनमें जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अप्रोप्रिएट ऑप्शन जो है बिल्कुल सही वाला वो डी पार्ट है, ठीक है। डी पार्ट है कि, कि while chasing a wild boar bear, मतलब जो है उसको जंगली जानवर को ढूंढते वक्त ही जो है वो लॉस्ट हुए थे, ना कि कि राइड करते हुए। जंगलों में तो वैसे भी राइड करते हैं, ठीक है, पर जो मतलब राइड तो करते हुए वो लॉस्ट हुए थे, पर जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट मुद्दा है उनका लॉस्ट होने का कारण जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है चेसिंग अ वाइल्ड बोर, मतलब जंगली उस जानवर को ढूंढते ढूंढते वक्त जो है वो लॉस्ट हुए थे। तो यहाँ पे है second number question, King Vikram came to lake. King Vikram जब लेक पर आए तो सबसे पहले वो किस लिए आए थे वहाँ पर? लेक पर, लेक पर अपने घोड़े को पानी पियाने आए थे। तो यहाँ इसमें सेकंड वाला यानी बी पार्ट जो है वो ज़्यादा सही है, मोस्ट अप्रोप्रिएट है, ठीक है। फिर जो बाकी के ऑप्शन दिख रहे हैं ना, ये उन्होंने बाद में किए थे, मतलब वो अपने घोड़े को पानी पिलाने आए थे तब उन्होंने, उन्होंने जो है यंग मैन को देखा वहाँ पे बैठे हुए, ठीक है। और ये तो कोई ऑप्शन है ही नहीं डी वाला पार्ट, और ना ही ये है क्योंकि वहाँ पे वाइल्ड बोर भी नहीं था। तो यहाँ पे जो है बी वाला सही है, ठीक है। तो फर्स्ट में जो बताया था मैंने, अभी दोबारा से बता देता हूँ। फर्स्ट वाले में है आपका while chasing a wild boar, और सेकंड में है वाटर his horse, यानी अपने घोड़े को पानी पिलाने आए थे वो। और क्वेश्चन नंबर थ्री थर्ड में है we know King Vikram was famous for helping other because King Vikram जो थे वो बहुत ही हेल्पफुल पर्सन थे, यानी सभी की मदद करते थे। क्यों ऐसा हमें क्यों पता है ये सब चीज़ बारे में? क्योंकि इन पहला ऑप्शन दिया है the young man at the lake side side, जो यंग मैन था उन्होंने कहा था, तो ये गलत है कि वो ज़रूरी नहीं कि वो यंग मैन जो कहे क्या वो सच्ची होगा, ठीक है। तो बी वाला पार्ट है people spoke his ability and desire to help other, कि लोगों ने इनके बारे में बताया है। हाँ ये कह सकती हैं कि सही है, लोगों ने के पास, लोगों से हमारे पास कहानियाँ पहुँची है उनकी, ये भी हो सकता है। पर ही सेकंड थर्ड है he jump into the pond, वो जंप किया था उन्होंने पॉन्ड में, इसी वजह से वो हेल्पफुल है। पर नहीं, सबसे इंपॉर्टेंट जो मोस्ट अप्रोप्रिएट इंपॉर्टेंट जो इसका आंसर है वो ये है, he had a lot of courage and could help other, क्योंकि उनके अंदर बहुत सारा करेज भरा था, मतलब करेज थे वो, हिम्मत ही थे, दूसरे की हेल्प करने में हमेशा जुट जाते थे। तो इसी वजह से जो है, जो है, जो इतने फेमस हुए थे। अगर उनमें करेज ही नहीं होता तो वो पानी में कैसे जंप करते, ठीक है, वो उनकी कहानियाँ जो है प्रसिद्ध कैसे होती, ठीक है। और ये यंग मैन जो है ये भी क्यों कहता उनके बारे में? तो सबसे पहला जो इसमें करेक्ट आंसर है वो डी है, क्योंकि अगर उनमें करेज ही नहीं होता ना तो वो जंप करता पानी में, ना ही उसकी जो एबिलिटी और जो है वो जो है दो लो, दूसरे लोगों तक पहुंचती है, और ना ही वो यंग मैन जो है वो उनके बारे में ऐसे बताता। तो इसमें डी वाला पार्ट सही था। तो क्वेश्चन नंबर फोर में कहते हैं the lake King Vikram found, lake में जो है किंग विक्रम को क्या मिला?
तो यहाँ में डी है, डी पार्ट, क्योंकि वहाँ पर उन्हें सिटी भी मिली थी, वहाँ पर एक लेडी भी मिली थी सुंदर, और लोटस भी मिले थे, तो सभी इसमें सही हैं। तो इसमें डी वाला पार्ट जो है वो उस पर आपको टिक लगाना है, ऑल ऑफ द अबाव पर। तो अब है question number fifth, Prince Ajit Dey become jealous of King Vikram because, Prince जो अजीत दे थे, जो प्रिंस थे दूसरे, वो किंग विक्रम से जेलस क्यों थे? तो इसमें है आपका ए वाला पार्ट सही, क्योंकि had such seen wonderful things inside the lake, क्योंकि जो विक्रम थे उन्होंने जो है उसके पानी के जो लेक था उसके अंदर बहुत सी सुंदर सुंदर चीज़ें देखी थी, इस वजह से जो है वो उससे जेलस हो चुके थे कि वो नहीं देख पाएंगे ऐसी चीज़ों को। अब आते हैं इसमें बी वाले पार्ट पर। बी वाले पार्ट में इन्होंने किंग विक्रम और प्रिंस अजीत दे इन दोनों के बीच का वो बताया कि उनका कैरेक्टर कैसा है। तो किंग विक्रम कैसे थे? ब्रेव थे, हेल्पफुल थे और डिटरमाइंड थे। ब्रेव बहादुर, हेल्पफुल एक दूसरे की मदद करने वाले, मतलब दूसरों की मदद करने वाले और अपने काम के प्रति जो है निष्ठा रखने वाले, यानी अपने काम को करने वाले जो उन्होंने ठान लिया। नेक्स्ट है प्रिंस अजीत दे। प्रिंस अजीत जय थे कैसे थे? वो अनहैप्पी थे, दुखी थे, जेलस फील कर रहे थे किंग विक्रम से और सेल्फिश भी थे, ठीक है, क्योंकि अपने अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए उन्होंने किंग विक्रम को भेज दिया था। तो यहाँ पे आते हैं आप क्वेश्चन आंसर पे। तो क्वेश्चन आंसर मैंने जैसे बताया था कि मैंने क्वेश्चन आंसर की वीडियो भी मैं अपलोड कर चुका हूँ इस यूट्यूब चैनल पर, जिसका डिस्क्रिप्शन आपको लिंक में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। फिर आते हैं इसमें वर्ड इन यूज़, यानी इसमें कहा है कि हमें इस स्टोरी में जो है कुछ वर्ड्स यूज़ हुए हैं जिनका सेम मीनिंग है, उनका उनको यहाँ पे लिखो। मतलब ये वेजिटेशन है और इसका जो सिमिलर वर्ड है वो है अंडरग्रोथ, क्योंकि वेजिटेशन क्या होते हैं वनस्पति, और अंडरग्राउंड अंडरग्राउंड क्या होता है एक छोटा सा जंगल जिसमें पेड़ पौधे होते हैं, तो दोनों का मीनिंग सेम ही होता है। इसी तरीके सर्च एवरीवेयर, हर जगह ढूंढना, लुक हाई एंड लो, मतलब आगे और पीछे हर जगह देखना, तो दोनों का मतलब भी एक ही तरीके से हो गया, सिमिलर हो गया। नेक्स्ट है गेट ऑफ, गेट ऑफ और डिसअमाउंटेड, इन दोनों का मतलब एक ही होता है कि उतरना, किसी चीज़ से नीचे उतरना। हैवी लोड यानी वजन और बर्डन क्या कहते हैं, ये वजन, ये भी एक तरीके से बर्डन भी एक तरीके से वजन होता है, यानी बोझ होता है, ठीक है। हैवी लोड हो गया वजन और बर्डन हो गया बोझ, तो मतलब सेम है। इसी तरीके से difficult and sad situation, plight यानी दुखी मतलब परेशानी वाली सिचुएशन जो होती है उसी को कहा है प्लाइट। फिर है इसे ग्रैंड एंड कंफर्टेबल, कंफर्टेबल क्या होती है आरामदायक, और लग्जरियस क्या होती है मतलब कि एक तरीके से सुंदर, मतलब एक बढ़िया ज़िंदगी जो जीते हैं लग्जरियस, तो मीनिंग एक ही तरीके का होता है कंफर्टेबल लग्जरियस। इसी तरीके से काल्म एंड पीस, शांति की बात कर रहे हैं यहाँ पर, इसमें प्लेस सीड मतलब इस एक तरीके से शांत होता है। और एक है शाइनी, शाइनी यानी चमकना, और सिमरिंग होते हैं टिमटिमाकर मतलब झिलमिलाती हुई चमकदार रोशनी, और झिलमिलाती हुई चमकदार रोशनी शाइनिंग एक ही बात होती है, सिमिलर ही होती है। ऐसी इसी तरीके से ओन का पोसिस है, ओन मतलब अपना, पोसिस मतलब अपना अधिकार, और मूली और सडन इन दोनों का मतलब होता है दुखी, और सल्की मतलब भी दुखी होता है।
अब इसके बाद आया था एफ पार्ट में। एफ पार्ट में कहते हैं कि कुछ हमने वर्ड्स दिए हैं, उनको उनके जो है आपको एडजेक्टिव में यूज़ करके उनका एडजेक्टिव बना के एक नाउन के साथ जो है उनको यूज़ करके बताना है। तो मैंने सेल्फनेस का जैसे इनके एडजेक्टिव भी बनाए हैं और उनके साथ नाउन्स का यूज़ भी किया है। सेल्फनेस के साथ लिखेंगे a selfless act of charity, determination के साथ determined soldier, a courageous speech, a sulky prince, ठीक है, अभी सल्की भी मैंने बताया था दुखी, अ जेलस रेज, अब बोनी, बोनी अब यहाँ पे देखो बोन के बोनी आए हैं, बोनी मतलब होता है जो जिसका शरीर का मतलब जो शरीर का ढांचा है वो बहुत ही कमज़ोर होता है, मतलब जिसकी हड्डियाँ दिख रही हो कमजोरी की वजह से, तो यहाँ पे बोनी ओल्ड मैन लिया है। अ वेल्थी किंग यानी अमीर आदमी, अ काइंड मैन दयालु इंसान। इस तरीके से मैंने सारे जो भी वर्ड्स हैं उनके एडजेक्टिव बना के उनको नाउन के साथ यूज़ किया है। तो इतना ही था इसमें। तो अब आते हैं इसके जी पार्ट पर। जी पार्ट में इन्होंने कहा है कुछ अप्रोप्रिएट पंक्चुएशन मार्क्स का यूज़ कीजिए और इस पैराग्राफ को दोबारा से सही कीजिए। तो यहाँ पे देखिए आप कि इसमें क्या क्या गलती है। यहाँ पे पहले मर्लिन जो होता है वो जो है कैपिटल एम से यूज़ होगा, ठीक है, फर्स्ट लाइन में तो ये है। नेक्स्ट है आर्थर, किसी भी का भी नाम जो लिखते हैं हम वो हमेशा कैपिटल लेटर से लिखा जाता है। तो यहाँ पे जितने भी आर्थर नाम लिखे हुए हैं यहाँ पर, इनमें ये सभी जो है आर्थर नाम से आपको हर उसमें किसी न किसी लाइन में मिल जाएंगे। तो इन आर्थर को आपको कैपिटल ए से लिखना है, A R T H U R. और इसमें है नेक्स्ट लाइन में देखोगे, थर्ड लाइन में H A V E N T, यहाँ पे एन के ऊपर यहाँ पे कॉमा लगता है, यहाँ पे एच ए, मैं लिख के बता देता हूँ कैसे होता है। यहाँ पे लिखोगे आप H A V E N और यहाँ पे टी लगता है, यहाँ पे आपका कॉमा नहीं लगा हुआ है इस पार्ट पर, तो यहाँ पे इसको चेंज करके आपको कॉमा मतलब ऊपर जो है ये मार्क लगाना है। इसी तरीके से है अब इसमें नेक्स्ट लाइन में है, आप देखोगे तो इसमें नहीं, नेक्स्ट लाइन में मैंने बता दिया था, इसमें नहीं है। इसके बाद है did didn't, यहाँ पे मिल गया मुझे, ये है, यहाँ पे डी I D N और उसके ऊपर इस तरीके से मार्क लगाएंगे और लास्ट में लगाएंगे यहाँ पे फुल स्टॉप, ठीक है। और यहाँ पे है लास्ट वाली लाइन में भी मैंने बता दिया है, लास्ट लाइन वाली लाइन में भी क्या होगा, लास्ट में भी यहाँ पे फुल स्टॉप लगेगा, ठीक है। और आर्थर के यहाँ पे बताया था, आर्थर कैपिटल ए से यूज़ होगा आर्थर, ठीक है। सॉरी यहाँ पे, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लेगा, मैंने यहाँ पे फुल स्टॉप बताया है। What are you doing here, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लेगा, what do you here sir, ये यहाँ पे कोमा लगेगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क और यहाँ लास्ट में फुल स्टॉप पर ये कैपिटल लेटर से ए, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे यूज़ होगा क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, what are you doing here sir. अब यहाँ के इसके बाद है अंडरस्टैंडिंग ग्रामर में complete this sentence meaningfully, in sentence को कंप्लीट करना है। तो पहला सेंटेंस जो है वो है अजीत जय, अजीत जय जो थे वो प्रिंस थे, वो किंग, किंग विक्रम को ग्रेट मानते थे और हेल्पफुल, मतलब वो बहुत ही हेल्पफुल थे, हर इंसान की मदद करते थे।
अब यहाँ पे है सेकंड क्वेश्चन, किंग विक्रम जो थे वो ग्रेट तो थे, पर वो इंसान जो अजीत जय था वो वो खुद नहीं थे ग्रेट। अब थर्ड क्वेश्चन में कहते हैं अजीत जो किंग विक्रम थे, अजीत सोचते थे कि किंग विक्रम ग्रेट हैं, पर जो इंसान उनके पास आया है ना हॉर्स राइडिंग पे वो ग्रेट नहीं है। उनके बारे में इन्होंने ऐसा नहीं सोचा था क्योंकि उन्हें पता ही नहीं था कि वो किंग विक्रम है। फिर है question number four, question number four में कहते हैं अजीत दह, अजीत जय दह जो थे वो सोचते थे कि किंग विक्रम जो है ग्रेट है, इसलिए उन्होंने अपनी फीलिंग तो उनके साथ शेयर की थी क्योंकि वो उनको महान समझते थे, इसलिए उन्होंने अपनी फीलिंग शेयर की। फिर है यहाँ पे अजीत दह, अजीत जय दह जो थे वो सोचते थे कि किंग विक्रम क्या है, महान है, इस वजह से वो उससे जेलस फील भी कर रहे थे। ठीक है, तो यही चैप्टर था, इसमें यही एक्सप्लेनेशन था, मैंने आपको कंप्लीट करा दिया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है और आपको आगे की वीडियो भी चाहिए या इसी तरीके से नेक्स्ट चैप्टर्स की, तो प्लीज़।